नमस्कार दोस्तों मैं रावल मिशरा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल माई पाट साला में और पाट साला रेलवे एक्जाम्ट में और रोज ही तरह आज भी आपके लिए करेंट अफेस लेकर आगया हूँ वीडियो देखने दे पहले इसको सेर करना मत बूलिएगा और लाइक करना तो बिल्कुल भी मत बूलिएगा बागी कहना मेरा काम है करते तो आप अपने मन कहीं है तो फिलाल चलते हैं एक important question की ओर और आजका important question क्या कह रहा है इसको सुनते हैं लिखा हुआ है कि किसको International Academy of Astronautics यानि कि IAA द्वारा वाच कर्मन पुरुसकार 2020 के लिए नौमित किया गया है ये पुरुसकार Astronautics की दुनिया में यानि अंतरिच की दुनिया में अंतरिच सोध की दुनिया में दिया जाने वाले सर्वस्रेश पुरुसकारों में से एक है अब अंतरिच संथान के किसी ना किसी निदेशब को दिया जाएगा या किसी ना किसी बड़े वेक्ति को दिया जाएगा हेड को दिया जाएगा तो आप option से बड़ी आसानी से अंदाजा लगा सकते हैं कि हाल पिलाल ये पुरुसकार किसको दिया जाने वाला है लेकिन उससे पहले एक रेलवे की उपलब्धी की तरफ चलते हैं हाल बिलाद देगा जाएं तो रेलवे ने अभी कुछ दिनों में बड़ी सारी उपलब्धियां हासिल की है और ऐसे में एक उपलब्धी और नजर आई कि भारती रेलवे ने आंदर प्रदेश से सूखी मिर्च रेड चिली वो बांगलादेश भेजी है अब आप कहेंगे इसमें सर कौन सी उपलब्धी वाली बात है तो आपको बताऊं ये पहला पार्सल यान है यानि कि पहली माल गारी है जिसने बांगलादेश का दोरा किया है तो भारती रेलवे ने हाली में आंदर प्रदेश की सूखी मिर्च को विसेश पार्सल ट्रेन दोरा बांगलादेश पहुचाया है विसेश ट्रेन को देश की सीमाओं से परे पहली बार बांगलादेश में बेना पोल सहर के लिए संचालित किया गया है इससे पहले आंधर प्रिदेश के गुंटूर में किसान और व्यापारी सड़क मार्ग से ही सूखी मिर्ज को बांगला देश तक पहुचाते थे लेकिन लॉकडाउन के दोरान जब सड़क मार्ग स्थकित हो गया और ऐसे में पुराने ओर्डर स्थकित होने लगे तो लोगों ने अपने अपने नुक्सान से बचाने के लिए भारती रेलवे से गुहार लगाई रेलवे के इस कदम से ट्रांक्पोर्टेशन का खर्च भी कम हो गया बताते हैं कि सड़क के राखते अगर बांगला देश से मिर्ची पहुचाते तो प्रती टन 7,000 रुपए का खर्च आता लेकिन मालगारी से भेजने में सिर्फ 4,608 रुपए का खर्च आया है तो यह अच्छी बात है अगर आपको याद हो तो 3 जुलाई के आसपास भारती रेलवे ने अब तक की सबसे बड़ी पार्चलियान चलाई थी उसका नाम रखा गया था सेशना पिछले साल भी एक ट्रेन चलाई थी लेकिन उसमें तीन मालगारियां जुड़ी हुई थी इसमें चार मालगारियों को एक साथ जोड़ के चला दिया और यह ट्रेन बन गई 2.8 किलोमीटर लंबी ट्रेन वैसे भी मालगारी कापी लंबी होते हैं लेकिन 36 कोच होते हैं लेकिन इसमें लगाए गए थे 251 वेगन लगाए गए थे 251 कोच की रेलगारी तो सेसनाव में सुपर एनाकांडा को पचार दिया था नागपूर से कोर्बा तक चली थी 2.8 किलोमीटर लंबी ट्रेन यह तीन जुलाई की न्यूज है जिसका नाम है यानि कि भारत की अब तक की सबसे लंबी मालगारी का नाम क्या हुआ सेसनाव हो गया इसके अलावा अभी कुछ दिन पहले ही भारती रेलवे ने अपनी सभी ट्रेनों को उस दिन पर्टिकुलर दिन सौ प्रतिसत ट्रेनों को टाइम पर पहुँचाया इंडियन रेलवे एचीव्स 100% punctualty rate हिष्ट्री मेड और फॉस जुलाई एक जुलाई 2020 को ये कारनामा दिखाया वैसे ये 23 जून को हो जाता लेकिन एक ट्रेन लेट हो गई ती जिस वेसे ये कारनामा 23 जून को देखने को नहीं मिला लेकिन हाल बिलाई एक जुलाई को ये कारनामा में देखने को मिल गया कि भारती रेलवे ने उस दिन चल रही सबी ट्रेनों को एकदम समय पर अपने गंतव्य तक पहुचाया था यानि कि पूरे दिन में जो ट्रेन का संचालन हुआ 100% punctualty rate के साथ हुआ बारती रेलवे की जो वर्तमान समय में रेलवे बोर्ड के अध्यच है वो है विनोत कुमार यादो और यहाँ पर यह important news आपके सामने है तो आद्धपदेश से बांगला देश तक चली बारत की मालकारी अगली जानकारी एक अच्छी जानकारी थी एक थोड़ी सी दुखी करने वाली जानकारी है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि आप कुछ जब जरूरत होती है तो आप मदद करते हैं लेकिन जब आपको जरूरत होती है तो लोग आपकी मदद नहीं कर पाते हैं या नहीं करना चाहते हैं, इसे कहा जाता है हमारी सब्दों में कि उसने हमें प्रयोग कर लिया तो ऐसा ही कुछ किया है इरान ने, इरान ने भारत को चाबाहर रेल परियोजना से बाहर निकाल दिया ऐसे में भारत जो सपना देख रहा था कि चाबार बंदरगाद डेवलप करने के बाद चाबार बंदरगाद को डेवलप करने में भारत अरबो रुपे लगाए है लब डेल लाक करोन रुपे भारत का खर्च हुआ है उस बंदरगाद को डेवलप करने में और बंदरगा को अकेले डेवलप करने से भारत को फायदा नहीं होने वाला था क्योंकि भारत जो अपना माल सप्लाई करना चाहता है जो सामान सप्लाई करना चाहता है वो पाकिस्तान के जरिये नहीं उसके पास एक सपना था कि चाबार बंदर गास के जो रेल परियोजना होगी उसके जरीयम अफगानिस्तान तक अपना माल पहुँचा पाएंगे लेकिन अब इस परियोजना से भारत को बाहर निकाल दिया गया है लेकिन इसका कताई यह मतलब नहीं है कि भारत को वहाँ पर रेल चलानी के अनमती नहीं मिलेगी या भारत वहाँ पर रेल आतायाथ हासिल नहीं कर पाएगा लेकिन अगर खुद का स्वामित तो रहता खुद वह परियोजना डेवलप करता भारत इरान के सहयोग से डेवलप करता यह किसी तो उसमें कहीं न कहीं तो मालिकाना हक होता और उसके जरी आसानी से यह चीज़ें हो सकते थी इरान ने ऐसा क्यों किया? कई वज़े हैं सबसे पहली वज़े तो यह है कि डोनाल ट्रम को आमंतरित करना जो इरान को बहुत बुरी तरह थे खटका इरान कई समय से काफी समय से भारत को अपना एक अच्छा दोस्त मानता रहा है और भारत के जो सम्मंद इरान के साथ रहे हैं वो भी बहुत अच्छे रहे हैं ऐसे में अब इरान जब देख रहा है कि भारत ने अपनी दोस्ती अमेरिका के साथ बढ़ानी शुरू कर दी है और अमेरिका ने भी कई बार इस परतिबंद के बारे में बात की है कि हम बाकी सारे परतिबंद तो इरान पर लगा दकते हैं लेकिन अगर आप चाबार बंदरगा डेवलप करना चाते हैं तो आप डेवलप करिए इमारिका ने इस बात पर हमारे छूट दी थी लेकिन उसकी बाद इरान को एक बड़ी डील मिलने की संभावना नजर आ रही है चाइना से इरान ने कहा है कि चार साल से भी ज्यादा का समय हो गया आप कह रहे थे कि रेल परियोजना बनाएंगे और अभी तक आपने एक भी पैसा यहां पर ट्रांसफर नहीं किया है फंडिंग की कमी की वज़े से इरान ने भारत को इस परियोजना से निकाल दिया है तो इरान ने हाली में भारत को बड़ा जटका देते हुए चाबार रेल परियोजना से भारत को बाहर कर दिया है इरान ने घोशना की है कि वह ये अब अकेले करेगा गौरत अलब है कि इरान और चीन के बीच 400 बिलियन डॉलर के एक बड़ी महा डील होने वाली है माना जा रहा है इस डील के चलते ही इरान ने चाबार परियोजना से भारत को बाहर किया है ये रेल परियोजना चाबार पोर्ट से जहएदान के बीच बनाई जानी थी इस रेल परियोजना को अफगानिस्तान के जरान सीमा तक बढ़ाये जाने की भी योजना है रिपोर्ट के मताबिक इस परियोजना को मार्च 2022 तर पूरा किया जाना था इरान ने भारत दोरा प्रोजेक्ट की फंडिंग में देरी किये जाने के कारण इसकी वज़े बताया है इरान ने आरोप लगाया कि समझाते कि चार साल बीज जाने के बाद भी भारत इस परियोजना के लिए पंड नहीं दे रहा ऐसे में आप खुद ही इस परियोजना का पूरा करेगा और चीन से समझाता होने के बाद इरान के मूलवूद धाचे से जुड़े जो प्रोजेक्ट होंगे उनको बीजिंग ही पूरा करेगा चावार बंदरगा देख लेते हैं यह है हमारा भारत यहीं पर आप थोड़ा सा देखेंगे तो मुंबई आएगा यहां पर गुजरात का कांदला बंदरगा है जिसके जरीए यहाँ पर बड़े आसान से चावार पोर्ट के जरीए यहाँ पर ट्रांपॉर्टेशन किया जा सकता था दो बड़े बंदे हैं चावार बंदरगा की बात करें तो यह इरान का और इसको यहीं पर पाकेतान में एक गौादर पोर्ट है इन दोनों के बीच में लगबस 100 किलो मीटर की दूरी है और दोनों को लोग compare हमेशा करते रहे कि अगर आपके पास गौादर पोर्ट है तो भी बढ़िया है अगर आपके पास गल्फ आप ओमान में इस्थित चावार बंदरगा है तो भी अच्छा है क्योंकि दोनों के इस्थिती लगबस सेम है और यहीं पर है होम रूज जल डबरू मत जिसके जरीए आप अफरीका तक अपना व्यापार कर सकते हैं अफरीका और यूरोप तक अपना व्यापार कर सकते हैं यहां पर बंदरगा मिल जाता है भारत को वैसे तो मिले गहीं कि भारत ने काफ़ी सारा इंवेट्मेंट कर रखता है लेकिन इसके जरीए भारत जारदान के जरीए डेलान तक जाना चाता था जारान यानिकि आफगानिटान यहां से पहुंचना चाता था क्योंकि इस रूट के जरीए पाकिस्तान के जरीए जाने में थोड़ा तर दिक्कत है हाल विलाल ये काफी important news था और काफी important परियोजना थी भारत के लिए लेकिन अभी हाँ से फिजलती नजर आ रही है अब देखना पड़ेगा कि नरेंद मोदी जी क्या करते है इस मामले में तो चावार रेल परियोजना क्या है इस परियोजना के तहत इरान के चावार पोट से लेकर जहेदान इलाके तक रेल परियोजना बनाई जानी है इस रेल परियोजना को अफगानिस्तान के जरान सीमा तर बढ़ाये जाने की योजना है रिपोर्ट के मुताबिक इस परियोजना को मार 2022 तर पूरा किया जाना था साल 2016 में प्रधान मंती नरेद मोदी की इरान यात्रा के दोरान चावार समझाते पर हस्ताचर हुआ था पूरी परियोजना पर लब एक दसम्रूद 6 अरव डॉलर कर निवेस होना था इत परियोजना को पूरा करने के लिए इरकॉन जो कि भारती ये रेल कंपनी है वारती कंपनी है जो रेल वे का ठेका देखनी है उसके इंजिनियर भी इरान गए थे चावार बंदरगा की बात करें तो ये सिस्तान और बलुचिस्तान परांद के मकरान तक परिस्ते दोमान की खाड़ी के पास में होर्मुच जलसंदी के इस्ट्रेट के मोहाने पर है के लिए गोल्डन गेट कहा जाता है कि इसके जरीए ही कई सारे जैसे तुर्कमेनिस्तान उजबेकिस्तान आदी इसके जरीए ही हिंद मासागर में पहुंच बना सकते हैं या इरान की एक मासा मुद्री बंदरगा के रूप में कारी करता है और इसमें दो अलग-अलग बंदर इंडिया डिजिटाइशन फंड के तहर दस अरब अमेर्की डॉलर जो है वो निवेस करने वाली है गूगल भारत के अंदर और अभी हाली में एक मीटिंग हुई वर्च्वल मीटिंग गूगल के CEO सुन्दर पिछई और भारती प्यधानमंती नरेद मोधी के बीच में यह इस भारत की डिजिटल अर्थ विवता को बढ़ावा देने के लिए किया जाएगा कमपनी के CEO सुन्दर पिछई ने 13 जोलाइक को गूगल पॉर इंडिया के वार्सिक कारिक्रम में इसकी गोषणा की है गूगल फॉर इंडिया सबसे पहली बार साल 2015 में आयुजित किया गया था इसके बाद से हर साल ये कारिक्रम आयुजित किया जाता रहा है इन कानिकरमों में Google कंपनी भारत में अपने भविश्य की योजना के बारे में लोगों को बताती है और इसके जरीए भारत में Google का भविश्य तैय होता है तो Google के CEO वर्तमान समय में आपके सुन्दर पिचाई जबके इसको बनाया था अगली ज़यनकरी है CM के पलाणी स्वामी को पुरुषकार के अमलग ये एक संबान था पॉर्षकार की अमलग है पॉल हैरिस फैलो रिकजनीशन क्या होता है पॉल हैरिस एक तरह का आप यह समझ लीजे कि नोबल काम करने के लिए अच्छे काम करने के लिए प्रोफसाहन देने के लिए इस संथा की स्थापना की गई थी रोटरी फाउंडेशन ब्रिटेन इसका मुख्याले जो है यह आपका ब्रिटेन में है और वहां से यह संचालित होता है तो हल्वलाद तमिल नाडू के मुख मंतरी एडपडी के पलानिस्वामी को सिकागो के रोटरी फाउंडेशन ऑफ रोटरी इंटरनेशनल दौरा पॉल ह हैरिस फैलो सम्मान से सम्मानित किया गया है रोटरी फाउंडेशन जो है इसकी अपना 1957 में की गई थी और इसके जरिये एक पैंडलम दिया जाता है मेडलियन कहा जाता है यसे आप पिन भी कह सकते हैं यहां पर लगा सकते हैं वो पिन थोड़ा सा उसमें बैज टाइप का ह होता है जिसमें पॉल हैरिस की फोटो बनाओगा और इस सम्मान से सम्मानित किये जाने वबेक्ती को एक लेपल पिन के साथ यक परमालपत दिया जाये गा साथ ही वो पॉल हैरिस फैलो पदक का भी पातर बन जाता है उन्हें पदक पदान किया जाएगा और 1000 अमीर की डॉल पदान किया जाते हैं। उनको ये fellowship पैदान की जाएगी और Tamil Nadu का बात आया तो अभी तक Tamil Nadu मैंने काफी दिन से साहर डिसकस नहीं किया है तो Tamil Nadu को डिसकस कर लेते हैं Tamil Nadu का important चीज़ें डिसकस कर लेते हैं Tamil Nadu Agri University यानि कि Tamil Nadu Krassi Vishwavidyalay के Vice Chancellor उनका नाम था एनकुमार जिनको अभी हाली में 2019 का हरित रत्न एवार्ड दिया गया 2019 का हरित रत्न एवार्ड किसको मिला था? Tamil Nadu की Krassi Vishwavidyalay के Vice Chancellor एनकुमार को इस रो जो है वो अपना दूसरा launch pad या दूसरा launch port जो है ये ठोटू कोडी डिस्ट्रिक्ट है Tamil Nadu में वहाँ पर खोले जा रहा है बारत का पहला सुकोई 30 Squadron जो है ये सेट किया गया है तंजाव और Tamil Nadu में वर्तमान समय में IAF Chief है RKS पदोरिया IAF Chief से एक चीज याद आ रही है मुझे एक question of the day बना देते हैं आज आपके लिए अब सभी मुझे ये बताईए कि Commander in Chief of Air Force कौन है बहुत साधान प्रस्ण है लेकिन बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता कि Commander in Chief of Air Force भारतिय वायुसेना के Commander in Chief कौन है Commentation में लिखकर बताईएगा पुदुचेरी जो है ये पहला Union Territory है यानि कि केंसासित प्रदेश है जिसने CAA नागरिक्ता संसोधन विदेहक और NRC और NPR के खिलाब अपने यहाँ विधान सभा में एक बिलपारित किया था जबकि पहला राजह केरल था तमिलनाडू सरकार ने अभी एनॉंसमेंट किया कि फाइव गर्ल चाइल्ड बेलपेर इस्कीम विल सेलिब्रेट फॉर्मर सीम जैलिलता जी बर्थ अनिवसरी एज स्टेट गर्ल चाइल्ड प्रोडक्शन देश सीम जैलिलिता तमिलनाडू की सीम पूर्मुक्ष मंत्री जैलिलता जी का निधन हो गया था और उनकी जन्म दिवस पर 24 फरवरी जब उनका जन्म दिवस होता है तो तमिलनाडू सरकार ने एक राज डे या राज दिवस कोसित किया है उसे बोला गया है स्टेट गर्ल चाइल्ड डे यानि कि राज बालिका सुरच्छा दिवस डॉक्टर एन कुमार को इसके लाबा वी सी जो तमिलनाडू एईरिकल्चर यूनिवर्स्टी के वी सी है उनको लाइट टाइम एचिवमेंट एवार्ट दिया गया अभी हाली में अंतर राष्टी केला सम्मीलन के दोरान अंतर राष्टी केला सम्मीलन जो है ये आपका तिरुचिना पल्ली तमिलनाडू में आयुजित हुआ था माई लादू थुरई माई लादू थुरई माई लादू थुरई जो है ये तमिलनाडू का 38 डिस्ट्रिक बना इसी घोषना वहां के स्वियम ने की है अब तमिल नाडू में 38 जिले हैं यहाँ पर मैंने 37 लिख रखा है अब इसे अब 38 करेंगे नया डिस्टिक कौन सा है माई लादू थुरई तमिल नाडू ने अभी हाली में माइक्रो इरिगेशन यानि कि सूचमस सिचाई कवरिज के मामले में पैधान मंतरी क्रसी सिचाई योजना के दौरान फाइनेंशियल येर 2019-20 में पहला इस्थान प्राप्त किया है इसके इंप्लिमेंटेशन पे यानि कि जो माईक्रो इरिगेशन सिष्टम होता है उसको लगाने के मामले में तवेन लाडू पहले एक तान पर रहा इसके अलावा अभी जी आई टैग में बदला हुए थे तो जारखंड की सोहराई खोवर पेंटिंग एक ट्रेडिशनल पेंटिंग है जिसको दिवालो पर किया जाता है तेलंगाना का तेलिया रुमाल एक हैंड मेड वर्क होता है कॉटन लूम पर तंजागूर निट्टी वर्क्स पिछ वर्क एन अराम बावुर वाड कार्विंग यानि कि अराम बावुर लखडी की जो कार्विंग होती है तमिल नाडू की तरफ से थी और इन सभी को अभी हाली में GI टेग यानि कि जेग्रोफिकल आइडेटिफिकेशन टेग प्राप्त हुए आइडी मदरास के प्रोफेशर और पदमस्री एवार्ड ठाला पिल्ल प्रदीप जी को अभी हाली में 25 निक्केई एशिया प्राइस के लिए साइन्स एंड टेकनलोजिक केडिगरी में सम्मानित किया गया निक्केई एशिया पुरुसकार जापान दोरा दिया जाता है तमिल नाडू की सबना एक नॉमबर 1956 को हुई थी अब यहाँ पर जिलों की संख्या अर्थिस है स्टेट एनिमल है नीलगिरी तार नीलगिरी हिरन भी आप उसे कह सकते हैं स्टेट डांस भारत नाट्यम भारत नाट्यम जो है यह पूरे भारत में किया जाता है लेकिन इसका फेमस ओरिजिन माना जाता है तमिल नाडू स्टेट बर्ड है एमराल डॉप स्टेट प्लावर गलोरिशिया लिलिया पर कह सकते हैं इस्टेट इस्पोर्ट कबड़ी, राजकी खेल कबड़ी है, इस्टेट ट्री है, पाम ट्री और कैपिटल है, जैतून का पेड़ा आप उसे कहते हैं, कैपिटल चेन नहीं, गवर्नर बनवारी लाल पुरोईत और डान्त तो हो गया भरतनाट्यम, लोग सभा में 39 सीटे हैं और राजसभा में 18 सीटे आपको यहां पर देखने को मिलेंगे, अगली जनकरी है, अमेरिकी नौसीना में पहली अस्वेत महिला, सामरिक विमान पाइलेट बनी है, वो है उनका नाम है, लेटिनेन जेजी मैडलीन स्वीगल, ने नौसेनिक उडान स्कूल पूरा कर लिया है जुलाई 2020 के अंत में वो उडान अधिकारी इंसिगने, जिसे रिंग्स ओप गोल्ड है, उसे सम्मानित की जाएंगी, 1904 में रोज मेरी मैनिनर, जो की एक सामरिक लडाकु जेट, यानि की फाइटर, पाइलेट रोरने माली पहली महिला थी, अमेरिकी महिला थी, उसके सारी, यूय से नेवी की क्यों यान्दर करेंए अपने देश की बताइए, अपने देश के बारे में बात करते हैं, बारत में सबसे पहली महिला पाइलिट जो हुई, दीए लडाकों गईमान का पाइलिट होना अलग बात है, महिला पाइलिट बारत की पहली जो महिला पाइलेट थी वो सरला ठकराल थी। प्लेन उड़ाने की इजाज़त नहीं दी थी लेकिन पिछले साल ये जब इजाज़त मिली तो तीन महिलाएं एक साथ अवनी चतरवेदी, मोहना जितरवाल और भावना कंड पहली भारती ये लड़ाकु विमान महिला पाइलेट बनकर ओबरी। इसरो के प्रमुक कैलास दीवू सिवान को इंटरनेशनल अकैडमी ओफ एस्टरनॉटिक दोरा वान कर्मन पुरुसकार 2020 के लिए नौमित किया गया है। वान कर्मन पुरुसकार को IAA के उच्छतम गौरों के रूप में जाना जाता है डाक्टर के सिवान मार 2021 में पेरिस फ्रांस में पुरुसकार प्राप्त करेंगे। प्रोफेसर उड़पी रामचंदर राओ वान कर्मन पुरुसकार प्राप्त करने वाले पहले भारती थे इंटरनेशनल अकैडमी ओफ एस्टरनॉटिक की थापना भी वान कर्मन ने की थी जो संग्ठन के पहले राश्पती थे प्रेसिडेंट है यहां राश्पती नहीं हो सोध को महत्तता परदान करती है उनके बारे में थोड़ा सा लोगों को जागरूप करती है तो के सिवान इसरो के हैड जाएंगे वान कर्मन पुरुसकार ले में रस्खिन बॉन की पिच्चर आ गई है एक नई पुस्तक आ गई है एस सौंग ऑफ इंडिया पुस्तक का विम Looking for Rainbow 2017, Till the Clouds Rolled By 2017 और Coming Round the Mountain 2019 के बाद आने वाली उनकी यादगार सीरीज की चौथी पुस्तक है इन सभी सीरीज में रस्खिन बॉन ने अपने जीवन व्रत्तांतों के बारे में बताया है अपने जीवन की यात्राओं के बारे में बताया है रस्खिन बॉन बहुत पेमस लेख किया था अगली जनकारी है चीन के साथ लगातार तनाओं को बंद तनाओं होने की करण भारती सेनल लगातार हत्यारों की खरीद में जुटी हुई है और ऐसे में 72,000 SIG राइफल खरीदने का सौधा जो है वो सामने आया है रच्छा मंत्राले अमेरिका से 72,000 SIG एसाल्ट र पहुचा है जा चुकी है SIG एसाल्ट राइफल वर्तमान समय में विश्व में उपलब्द सभी राइफलों के सबसे 99 संकरोन में से एक है और इससे क्लोज और मीडियम और जो ज़्यादा दूर की मारक चमता होती है वो उसमें परियाब तरीके से यहां पर सेट की जा सकती है और इसकी मारक चमता भी अद्बुत है तो हाल विलाल रच्छा सूतरों के अनुसार पूर्वी लठाक में चीन के साथ जारी सीमा विवात के दौरान भारत सरकार ने अपनी सेनाओं की ताकत को और मजबूत करने की दिसा में कदम बढ़ाए हैं सेना की नाधन कमांड और दूसरे ऑपरेशन इलाको में तैना स्टैनिकों को अमेरिका से 72,000 राइफले पहले ही प्राप्त हो चुकी है यह राइफलों की दूसरी किस्त होगी नए हत्यारों की खरीद फास्ट्रेक पर चेज के तहत की जा रही है हत्यार बनाने वाली कंपनी सिक्सायर से भारत सेना को यह राइफले प्राप्त सकते हैं अगली जनकरी है पोलेंड से अंद्रेज डूडा पोलेंड के दुबारा राश्पती चुने गया है अंद्रेज डूडा को एक बार पिर पोलेंड का राश्पती चुना गया है उन्होंने पोलेंड में हाल ही में राश्पती चुनावों में 51.1 प्रिस्द वोट हा पुडवादी, Law and Justice Party, द्वारा तीन साल के निर्बाद सासन को सुनेशित करेगी पोलेंड की बात करें तो पोलेंड यूरोप में एक देश है, इस वर्तमान समय में राष्टपती एंडरेज डूडा, राधानी वर्षय है और वर्षाई की संदी के बारे में आपने बहुत कुछ सुना होगा जो मुद्रा चलती है, पोलिस जलाटी बोला जाता है, और लैंग्विज पोलिस लैंग्विज वहाँ पर यूज करते हैं, यूरोप का एक देश है, अब बारी है आज के हमारे वन लाइनर की पहली बार भारती रेलवे ने आंधर पदेश से विशेश पास्टर ट्रेनों म रच्छा मंत्राले नई अमेरिका से 62,000 SIG Assault राइफलों का ओर्डर देने जा रही है, ये दूसरे बैच की राइफल होगी, और हाली में इरान ने भारत को बड़ा जटका देते हुए चाबार रेल पर योजना से बाहर कर दिया है, एस Song of India पुस्तक के लेखक कौन है, रसक पिचाई ने थी, किसको सिखाऊगे के, रोटरी फाउंडिशन ओफ रोटरी इंटरनेशनल दौरा पॉल हैरिस फेलो सम्मान से समानित किया जाएगा, तो वो है तमिल नाडू के मुख मंत्री एडपादादी के पलानिस्वामी, अमेरिकी नौसेना ने अपनी पहली अस्व तो वो इसरो के हेड, इसरो के मुखिया, कैलास अविदिवू, सिवान, और किसको एक बार फिर पोलेंड के राश्पती चुना गया है, उनको नाम है अंद्रे टूडा, अब बारी है आज के क्विज्स की, पहली बार भारती रेल्वे ने आंद्र पदेश से विचेश पार किस ने अभी हाली में भारत को जटका देते हुए, चाबाहर रेल परियोजना से भारत को बाहर कर दिया है, तो वो है इरान, इस सौंग अव इंडिया पुस्तक किसके दोरा लिखी गई है, तो ये रस्खिन बॉन दोरा लिखी गई पुस्तक है, गूगल भारत ने गूगल इंडियोजन अव रोटरी इंटरनेशनल दोरा पॉल हैरिस फेलो सम्बानते सम्बानित किया गया है, तो वो है एड़ापटी के पलानी स्वामी, अमेर्की नौसिना ने अपनी पहली अस्वीद महीला सामरीक विबान पाइलेट यानि की फीमेल टेक्टिकल एयरक्राफ्ट पाइलेट का स्वागत किया, उनका नाम किया, उनका नाम है लेप्टिनेंट जेजी मैडलीन स्वीगल, किसको इंटरनेशनल अगेडमी और एस्टरनौटिक दोरा वान कर्मन पुरुसकार के लिए नौमित किया गया है, तो वो है भारत के केश सिवान, किसको एक बार फिर पोलेंड का राश्पती चुना गया है, उनका नाम है उन्डरे टूडा, पोलेंड की राजदानी वर्षाय, तो दोफते ये थे आज़के हमारे इंबॉर्डन करेंट अपेस, और उमीद करते हैं, ये करेंट अपेस आपको पसंद आए होंगे, अभी के लिए इतना ही रख